नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Pramod Kumar, आप देख रहे हैं YouTube channel sscpramodgkgs। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो देखिए प्रश्न नंबर एक, स्वतंत्रता के समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? इसका जो पहला ऑप्शन है वो है जेपी कृपलानी। नेक्स्ट दूसरा ऑप्शन है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। नेक्स्ट तीसरा ऑप्शन है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है डॉक्टर राधा कृष्णा। तो दोस्तों इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है जेपी कृपलानी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है दो, राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब की गई थी? इसका पहला ऑप्शन है 9 अगस्त 1960 को। नेक्स्ट जो दूसरा ऑप्शन है वो है 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को। नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है 15 सितंबर उन्नीस सौ अंठावन को। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है 29 अगस्त 1960 को। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है तीन, स्वदेशी का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित किया गया था? इसका जो पहला ऑप्शन है वो है मद्रास अधिवेशन 1903 में। नेक्स्ट दूसरा ऑप्शन है बॉम्बे अधिवेशन 1904 में। नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है बनारस अधिवेशन 1905 में। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है कलकत्ता अधिवेशन 1906 में। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है कलकत्ता अधिवेशन 1906 में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं प्रश्न नंबर है चार, निम्नलिखित में से कौन ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का संस्थापक नहीं था? पहला ऑप्शन है नवाब मोहसिन उल मुल्क। नेक्स्ट जो इसका दूसरा ऑप्शन है वो है मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद। नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है आगा खान। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है नवाब सलीमुल्लाह खान। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका जो सही जवाब है वो है मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं प्रश्न नंबर है पाँच, बंगाल में मुस्लिम पुनर्जागरण का पिता किसे कहा जाता है? इसका जो पहला ऑप्शन है वो है सैयद अहमद खान। नेक्स्ट दूसरा ऑप्शन है वो है अमीर अली। नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है नवाब अब्दुल लतीफ़ खान। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है नवाब सलीमुल्लाह खान। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका जो सही जवाब है वो है नवाब अब्दुल लतीफ़ खान। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है छः, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? इसका जो पहला ऑप्शन है वो है आत्माराम पांडुरंग। नेक्स्ट जो इसका दूसरा ऑप्शन है वह है गोपाल हरि देशमुख।
नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है एम जी रानाडे। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है ज्योतिबा फूले। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है ज्योतिबा फूले। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है सात, भारतीय होम रूल लीग के पहले अध्यक्ष कौन थे? इसका जो पहला ऑप्शन है वो है जोसेफ बपिस्ता। नेक्स्ट जो इसका दूसरा ऑप्शन है वो एनी बेसेंट। नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है एन सी केलकर। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है बीजी तिलक। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका सही जवाब है जोसेफ बपिस्ता। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है आठ, भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की पहली प्रेसिडेंसी कौन सी थी? इसका जो पहला ऑप्शन है वो है मद्रास। नेक्स्ट दूसरा ऑप्शन है वो है मछलीपट्टनम। नेक्स्ट तीसरा ऑप्शन है वो है सूरत। नेक्स्ट चौथा ऑप्शन है वो है हुगली। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका सही जवाब है सूरत। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है नौ, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व लखनऊ से किसने किया था? इसका पहला ऑप्शन है मौलवी अहमदुल्लाह शाह। नेक्स्ट दूसरा ऑप्शन है वो है बिरजिस कादिर। नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है बेगम हजरत महल। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है तात्या टोपे। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका जो सही जवाब है वो है बेगम हजरत महल। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है दस, मानवता के लिए एक धर्म, एक जाति और एक ईश्वर का सिद्धांत किसने दिया था? इसका जो पहला ऑप्शन है वो है ज्योतिबा फूले। नेक्स्ट जो इसका दूसरा ऑप्शन है वो है विवेकानंद। नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है श्री नारायण गुरु। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका जो सही जवाब है वो है श्री नारायण गुरु। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है ग्यारह, भारत में पश्चिमी शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? पहला ऑप्शन है पब्लिक इंस्ट्रक्शन समिति की रिपोर्ट अठारह सौ तेईस में। नेक्स्ट जो दूसरा ऑप्शन है वो है चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेईस में। नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है हंटर आयोग की रिपोर्ट अठारह सौ बासठ में। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वह है वुड्स डिस्पैच अठारह सौ चौवन में। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है वुड्स डिस्पैच अठारह सौ चौवन को। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है बारह, अठारह सौ चौंसठ में मद्रास में वेद समाज की स्थापना किसने की? इसका जो पहला ऑप्शन है वो है केशव चंद्र। नेक्स्ट जो इसका दूसरा ऑप्शन है वो है लोकहितवादी। नेक्स्ट जो तीसरा ऑप्शन है वो है शिवनाथ शास्त्री। नेक्स्ट जो चौथा है वो है देवेंद्र नाथ टैगोर। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका जो सही जवाब है वो है केशव चंद्र सेन। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है तेरह, 1922 में भील सेवा मालन की स्थापना किसने की थी? इसका जो पहला ऑप्शन है वह है नारायण मल्हार जोशी। नेक्स्ट जो इसका दूसरा ऑप्शन है वो है अमृतलाल विट्ठल दास ठक्कर। नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वह है ज्योतिबा फूले। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वह है बाबा आमटे। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है अमृतलाल विट्ठल दास ठक्कर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं प्रश्न नंबर है चौदह, निम्नलिखित में से 1912 में दिल्ली षड्यंत्र किसके द्वारा रचा गया था? इसका जो पहला ऑप्शन है वह है रास बिहारी बोस। नेक्स्ट जो इसका दूसरा ऑप्शन है वह है भाई परमानंद। नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वह है सचिंद्र नाथ सन्याल। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वह है सोहन लाल पाठक। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका जो सही जवाब है वो है रास बिहारी बोस। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है पंद्रह, निम्नलिखित में से गांधी जी ने पहला अनशन किस आंदोलन के लिए किया था? इसका जो पहला ऑप्शन है वह है खेड़ा सत्याग्रह। नेक्स्ट जो दूसरा ऑप्शन है वह है चंपारण सत्याग्रह। नेक्स्ट जो इसका तीसरा है वह है अहमदाबाद मिल हड़ताल। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वह है जालियांवाला बाग हत्याकांड। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है अहमदाबाद मिल हड़ताल। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है सोलह, खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? इसका जो पहला ऑप्शन है वह है सैयद अहमद खान और आगा खान। नेक्स्ट जो इसका दूसरा ऑप्शन है वह है मोहम्मद अली और शौकत अली। नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वह है मोहम्मद इकबाल और सलीमुल्लाह खान। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वह है मोहम्मद अली जिन्ना और सिकंदर हयात खान। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है मोहम्मद अली और शौकत अली। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है सत्रह, अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन 1919 किस स्थान पर आयोजित किया था? पहला ऑप्शन है लखनऊ, दूसरा ऑप्शन है दिल्ली, नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है अलीगढ़, नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है पोरबंदर। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है दिल्ली। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है अठारह, झंडा सत्याग्रह के लिए किस शहर को जाना जाता है? इसका जो पहला ऑप्शन है वो है कानपुर, नेक्स्ट जो इसका दूसरा ऑप्शन है वो है नागपुर, नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है नैनीताल, नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है भोपाल। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका जो सही जवाब है वो है नागपुर।
तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है उन्नीस, अलीपुर षड्यंत्र केस में अरबिंदो घोष का बचाव किसने किया था? इसका जो पहला ऑप्शन है वह है तेज बहादुर सप्रू। नेक्स्ट जो इसका दूसरा ऑप्शन है वो है मोतीलाल नेहरू। नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है चितरंजन दास। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है चितरंजन दास। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है बीस, उन्नीस सौ सात में कांग्रेस का विभाजन गर्म दल और नर्म दल में किस अधिवेशन में हुआ था? इसका जो पहला ऑप्शन है वो है सूरत, नेक्स्ट दूसरा ऑप्शन है वो है कलकत्ता, नेक्स्ट तीसरा ऑप्शन है नागपुर और नेक्स्ट चौथा ऑप्शन है मद्रास। और इसका सही जवाब है सूरत। इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।